ये नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है मोहित आप देखरें इंजीनियर्जिस इसलेक्राणियुक चैनल आज की इस वीडियो में हम अल्टरासोनिक सेंसर को आडीनो से इंटरफेस कराएं तो ये एक ल्टररासोनिक सेंसर है ये अल्टरासाund waves जणरेट करता है इसकी operating voltage 5V है इसका यूज़ करके आप बहुत सारी project बना सकते हैं इसका यूज़ करके आप एक obstacle avoiding robot बना सकते है इसका यूज़ करके आप object को वार्टर में detect कर सकते हैं तो यह एक transceiver module है, मतलब कि यह ultra sound waves को transmit भी करता है और उन्हें receive भी करता है तो जहां पर आप T वाला label देख रहे हैं, वहां से ultra sound wave को transmit करता है और जो R वाला sign है, वहां पर यह ultra sound wave को receive करता है तो इसमें आपको 4 pin मिलते हैं, VCC, Trig, Echo और Ground तो यह sensor कैसे work करता है, उसके बारे में भी बात कर लेते हैं तो सबसे पहले हम इसकी trigger pin पे 10 microseconds की pulse देते हैं जब हम इस sensor पे 10 microseconds की pulse देते हैं, तो यह 8 cycle of sonic bus produce करता है 40 kHz पे तो जो echo pin पे हमें output मिलता है, वो total duration होती है हमारी, जब हमारी sound wave sensor से गई है और reflect हो के वापिस हाई है हमारी sensor पे, वो total time हमें echo pin का output से मिल जाता है तो अब इससे distance को कैसे calculate करते हैं, जब मैं code लिखूंगा तो मैं आपको बता दूँगा कि उसको कैसे calculate करते हैं तो अब हम ultrasonic sensor को Arduino से connect करेंगे, तो यह एक Arduino Uno है connection करने के लिए हम jumper wire use करेंगे, यह male to female jumper wire है ultrasonic sensor की VCC को हम Arduino की 5V से connect करेंगे ultrasonic sensor की trick pin को हम Arduino की digital pin 8 से connect करेंगे ultrasonic sensor की echo pin को हम Arduino की digital pin 9 से connect करेंगे अब हम ultrasonic sensor की ground को Arduino के ground से connect करेंगे तो बस इतनी connection करने थे, तो अब हम Arduino में USB connect कर लेते हैं और दूसरी साइट को हम अपने PC से connect कर लेते हैं तो Arduino को प्रोग्राम करने के लिए आपको एक software चेह होगा Arduino IDE तो इसे open कर लेते हैं तो अब हम अपना code लिखेंगे तो सबसे पहले हम define करेंगे trigger pin को तो trigger pin को हमने 8 पे connect कर रहा है तो उसे define कर लेते हैं और उसके बाद हम echo pin को define करेंगे उसे हमने 9 पे connect कर रहा है तो उसे define कर लेते हैं अब हम serial communication स्टार्ट करेंगे तो हम लिखेंगे serial.begin 9600 ताकि हम serial monitor पे हमारी ultrasonic value को show कर पाएं उसके बाद pin mode function का use करके हम trigger pin को output define करेंगे और pin mode function का use करके हम echo pin को input define करेंगे अब हम 2 variable define करेंगे एक distance के लिए और एक duration के लिए तो ultrasound wave transmit करने के लिए हमें trick pin पे 10 microseconds की pulse देनी होती है तो सबसे पहले हम trick pin को low करेंगे और उसको 2 microseconds तक low रखेंगे उसके बाद हम उसे high करेंगे और उसे 10 microseconds तक high रखेंगे और फिर हम उसे low कर देंगे तो जो ultrasonic sensor होगा वो sonic bus produce करेंगे इसी same time पे वो echo pin को भी high कर देगा तो हमें duration निकालने के लिए हम एक function यूज करेंगे आरडीनो में pulse in तो इसके लिए हम क्या लिखेंगे हम लिखेंगे duration is equal to pulse in bracket में हम echo pin, high लिखेंगे मतलब कि echo pin जब high होई है जब से लेके जब वो low होगी उसका total duration हमें pulse in function से मिल जाएगा अब हमें total duration मिल गया है कि हमारी ultrasound waves जब reflect होके वापिस हमारे sensor पाई है उसकी total duration मिल गई है तो अब इससे हम distance कैसे calculate कर सकते हैं वो देख लेते हैं तो speed of sound की value room temperature पे 343.5 meter per second होती है तो अगर हम इसे cm per microsecond में convert करें तो इसकी value होगी 0.03435 cm per microsecond तो अगर हम speed of sound की value को हमारे total duration से multiply कर देंगे तो हमें total closed loop का distance मिल जाएगा मतलब कि sensor से sound waves का जाने का और वापस आने का total distance मिलेगा हमें लेकिन हमें sensor से object का distance चाहिए तो उसके लिए हम अपने total duration को 2 से divide कर देंगे और multiply कर देंगे speed of sound से तो इससे हमें object का distance मिल जाएगा कि sensor से object कितना दूर है तो जो speed of sound की value है 0.03435 उसको आप 1 divided 29.1 भी लिख सकते हैं क्योंकि वो दोन equally होता है जब आप इसे divide करेंगे तो आपको 0.03435 भी मिलेगा आप इसे inches में भी निकाल सकते हैं लेकिन आपको meters को inches में convert करना पड़ेगा तो हम यहाँ पे centimeter में निकार रहे हैं हम अपना formula लिख लेते हैं distance is equal to duration divided by 2 duration को हमने half कर लिया और उसको speed of sound से multiply कर देंगे speed of sound हमारी 1 divided by 29.1 है तो formula कुछ ऐसा हो जाएगा तो अब हमें distance मिल चुका है तो यहाँ पे मैंने simple condition लगाई है कि अगर हमारा distance 200 cm से जाद होता है या उसकी value 0 से कम होती है या 0 के equal होती है तो हमारी serial monitor पे out of range आए और अगर उसकी value 200 के अंदर आती है मतलब की 200 से कम है तो हमारी serial monitor पे distance की value show हो जाए तो अब हम Arduino में प्रोग्राम अप्लोड कर लेते हैं सबसे पहले हम tools में जाएंगे तो board मैं Arduino Uno यूज़ कर रहा हूँ तो मैं Arduino Uno select कर लेता हूँ उसके बाद हम फिर से tools में जाएंगे और port select करेंगे तो com3 available है अब हम सबसे पहले अपने प्रोग्राम को verify करेंगे तो जो right sign वाला tick है उसपे क्लिक कर लेते हैं तो अब compiling हो रही है compiling done हो गई है अब हम अपने program को upload कर लेते हैं जो right sign वाला arrow है उसपे क्लिक कर लेते हैं तो Arduino में program upload हो जाएगा program upload हो चुका है तो अब हम serial monitor open कर लेते हैं तो जो right sign में search वाला option है उसपे क्लिक कर देते हैं तो serial monitor open हो जाएगा तो यहाँ पे हम borderline 9600 select करेंगे तो आप देख सकते कि मैं अपने हाथ को close ला रहा हो तो distance की value कम हो रही है और अगर मैं उसे दू ले जा रहा हो तो distance की value बढ़ रही है thanks for watching this video अगर आपको यह video पसंद आएगे तो please मेरे चैनल को subscribe कर जीजे और वीडियो को like कर देना और bell icon को press कर लेना आपको मिलता हूँ में next video में बाल स्टेवार बाल हुआ है